Islamic law, इंसाफ और अच्छाई का चिराग दुनिया के कानून पर गहरा असर डाला है। इसके उसूल, खुदाई किताब और इंसानी अक्ल से निकले हैं, समाजों को बनाया और कानूनी सिस्टम को दुनिया भर में सदियों से प्रेरिद किया है। ये कानूनी रिवाज, जिसे अकसर गलत समझा जाता है, अपने अंदर ठेर सारा ग्यान रखता है, जो आज भी हमारे नए जमाने में गूंचता है। Islamic law का असर कानूनी सोच के पेचीदा ताने बाने में देखा जा सकता है। पुराने जमाने के नियमों से लेकर आज के मुश्किल कानूनी धांचे तक, Islamic law का असली मतलब इनसान की नेकी, बराबरी और व्यवस्था की चाहत से है। Islami कानून की शुरुआत कुरान से होती है, जो Islam की मुकद्द ब्यूंस कि टाइस साल की मदद में पेगम्र मुहम्मद पर नازल हुई। खुरान इनसाफ और अखलाकियाद के असूल बताती है। पुरान के साथ साथ, संत, पेगंबर मुहम्मद की तालीमाद इसलामी कानून की बन्याद हैं। उसलामिक लौ अपने मूल सिध्धांतों के रूप में न्याए, समान्ता और नश्पक्षता पर जोर देता है। इसलाम में न्याय की खोज को एक पवित्र कर्तव्य माना जाता है और कानूनी व्यवस्था इस सिध्धान्त को उसके सभी रूपों में बनाए रखने के लिए बनाई गई है। कानून के समक्ष, समानता का सिध्धान्त, इसलामी न्याय शास्त्र की एक और आधार शिला है। सामाजिक स्थिती, धन या जातियता के बावजूद सभी व्यक्तियों को इसलामी कानून के तहट समान माना जाता है। यह सिध्धान्त सुनिश्चित करता है कि न्याए निश्पक्ष रूप से दिया जाए, बिना किसी पक्षपात या पूर्वाग रहके. इसलामी कानून न्याए के प्रशासन में दया और करुणा के महत्व पर भी जोर देता है. पुनर स्थापनात्मक न्याए की अवधारणा, पुनर्वास और सुलह पर ध्यान केंद्रित करते हुए, इसलामी कानूनी परंपरा के भीतर गहराई से अंतरनिहित है. परामर्श या शुरा और सहमति या इज़मा के सिधान्त इसलामी कानून के विकास और अनूप्रयोग में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं. ये सिध्धान्त सुनिश्चित करते हैं कि कानूनी निर्णय, विचार, विमर्ष और सामोहिग ज्ञान की प्रक्रिया के माध्यम से किये जाते हैं, जो समुदाय के विचारों और हितों को दर्शाते हैं. स्पेन से भारत तक विशाल क्षेत्रों में इसलाम का प्रसार, इसलामी कानून के प्रसार और विविध कानूनी प्रणालियों पर इसके प्रभाव का कारण बना। विभिन भाशाओं में अनुवाद द्वारा सुगम बनाया गया। इसलामी चात्र वृत्ती और कानूनी विचार भले पूले जिससे इसलामी न्याय शास्त्र पर कई ग्रंद और टीकाएं तयार हैं। इसलामी कानून और अन्य कानूनी परंपराओं के बीच वादचीत ने विचारों और प्रथाओं के पाग निशेचन को जन्म दिया। इस बौधिक आदान प्रदान ने कानूनी प्रबचन को समुर्ध किया और अधिक परिश्कृत कानूनी धहचे के विचास में योगदान दिया। भाग पांच पश्चिमी कानून में जहलक। पश्च्चमी कानूनी प्रणालियों पर इस्लामी कानून का प्रभाव विशेश रूप से मध्ययुगीन काल के दौरान विध्वानों के बीच बेहस का विशय है। कुछ इतिहासकारों का तर्क है कि इसलामी कानूनी अवधारणाओं जैसे कि अनुबंधों का कानून और वानिजिक कानून का यूरोपिय कानूनी विचार के विकास पर महत्वपून प्रभाव पड़ा। व्यापार और सांस्कृतिक आदान प्रदान के माध्यम से घ्यान के प्रसारण ने इसलामी और यूरोपिय समाजों के बीच कानूनी विचारों के प्रसार को सुगम बनाया होगा। मध्य युगीन काल के दौरान यूरोपिय विश्व विद्यालायों में इसलामी कानून के अध्ययन से इस कानूनी परंपरा के साथ बौधिक जुडाव का पता चलता है। जूरी द्वारा मुकदमे की अध्यारना जो पश्चिमी कानूनी प्रणालियों की आधार शिला है की जड़ें इसलामी कानूनी प्रथाओं में हो सकती है। भाग छे आज के जमाने पर असर इसलामी कानून के सिध्धान्त समकालीन दुनिया में प्रासंगिक बने हुए हैं जो मुस्लिम बहुल देशों में कानूनी और सामाजिक प्रवचन को सूचित करते हैं। कई देश इसलामी कानून के तत्वों को अपनी कानूनी प्रणालियों में शामिल करते हैं, खासकर पारिवारिक कानून और व्यक्तिगत स्थिती जैसे क्षेत्रों में। इसलामी वित्ट और बैंकिंग के उधे ने वित्ट और वानिज्य से संबंधित इसलामी कानूनी सिध्धान्तों पर नए सिरे से ध्याना कर्शित किया नैतिक निवेश और जोखिम साजाकरण के सिध्धान्तों पर आधारित इसलामी वित्त वैश्विक वित्तिय प्रणाली में एक महत्वपूर्ण शक्ति के रूप में उभरा है। मुस्लिम समाजों में मानवाधिकारों और सामाजिक न्याए के बारे में चल रही बहस अक्सर इसलामी कानूनी सिध्धान्तों और मूल्यों पर आधारित होती है। भाग साथ इंसाफ की अमर रूप इसलामी कानून, न्याए, समानता और करुणा पर जोर देने के साथ समकालीन कानूनी चुनोतियों का समाधान करने के लिए एक मूल्यवान धाचा प्रदान करता है। इसलामी कानून के सिध्धान्त एक अधिक न्याय संगत और न्याय पूर्ण दुनिया में योगदान कर सकते हैं इमानदारी, सत्यनिष्ठा और करुणा जैसे मूल्यों को बढ़ावा देकर इसलामी कानून सम्मान और जिम्मेदारी की संस्कृती को बढ़ावा देता है इसलामी शिक्षाओं के भीतर, गहराई से अंतर निहित सामाजिक न्याय की अवधारणा संसाधनों और अवसरों के समान वित्रण के महत्व पर जोर देती है इसलामी कानून कमजोर समूहों की सुरक्षा और गरीबी और अन्याय के उन्मूलन को बढ़ावा देता है भाग आठ संस्कृतियों को जोड़ना, पुल बनाना इसलामी कानून का अध्ययन, सांस्कृतिक विभाजनों को पाठने और विभिन समुदायों के बीच अधिक समझ को बढ़ावा देने का अवसर प्रदान करता है इस कानूनी परंपरा के साथ जुड़कर हम दुनिया की आबादी के एक महत्वपूर्ण हिस्से के मूल्यों, विश्वासों और द्रिष्टिकोणों में अंतरद्रिष्टी प्राप्त कर सकते हैं तेजी से जुड़ी हुई दुनिया में शांतिपूर्ण, सह अस्तित्व और सहयोग को बढ़ावा देने के लिए पार सांस्कृतिक समझ आवश्यक है इसलामी कानून के बारे में सीखना गलत धारणाओं और रूडियों को दूर कर सकता है आपसी सम्मान और प्रशंसा को बढ़ावा दे सकता है इसलामी कानून के सिध्धान जैसे न्याय, समानता और करुणा सार्वभौमिक मानवीय मूल्यों के साथ प्रतिध्वनित होते हैं झाले साथ आपका बेस्ट अवाद प्रतिध्वनित होते हैं भाग दस इनसाफ का भविश्य इसलामी कानून के सिध्धान्त, न्याय, समानता और करुणा पर जोर देने के साथ एक अधिक न्याय संगत और न्याय संगत वैश्विक कानूनी व्यवस्था के विकास में योगदान करने की क्षमता रखते हैं विभिन्न कानूनी परंपराओं के बीच समवाद और सहयोग को बढ़ावा देकर हम ऐसे भविश्य की दिशा में काम कर सकते हैं जहां कानून का शासन मानवीय गरिमा को बनाए रखता है और शान्ती को बढ़ावा देता है इसलामी कानून और अन्य कानूनी प्रणालियों के बीच जुडाव आपसी सीख को बढ़ावा दे सकता है और कानूनी विचार के विकास में योगदान कर सकता है इसलामी कानून के सिध्धान्त वैश्विक समस्या समाधान के लिए एक अधिक समगर और नैतिक दृष्टिकोर्ण में योगदान कर सकते हैं इस्लामी कानून सहित विविद कानूनी परंपराओं के साथ जुड़कर हम आपसी सम्मान और सहयोग को बढ़ावा दे सकते हैं सभी के लिए एक अधिक न्याय संगत और शांतिपूर्ण दुनिया बनाने के लिए मिलकर देखें